बिहार का सबसे पहले खबर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें गटना अस्तल पर ही मौत हो गई जबकि पाच प्लिस कर्मी घायल हो गएं जिसमें दो की हालात गंभीर देखते हुएं चिकस्तक न उन्हें पटना के बड़े अस्पताल में भेज दिया है तकर इतनी तेस्थी की ट्रैक्टर के पचखडे उड़ गए पुलिस की जीपी चत्रिगस्त हो गई घटना के सुचना मिलने पर पहुची पुलिस ने डंपर को जब्ट कर लिया और घटना की जाच में चुटी हुई है इस हास्रे में सब इंस्पेक्टर बिजय कुमार सिंग, सिपाही सियाम कुमार पंजियार, बबन कुमार चौधरी, संजय कुमार सिंग और सिपाही साचालक मंजूर आलम खायल है जिनका इलाज जारी है, वही रफिगंज गुरारुपत के सीमा गाउं के समीप, डंपर ने बाइक सवार को रौन दिया, जिसमें एक की मौत घटना अस्तल पर ही हो गई, एक की मौत इलाज की क्रम में हुआ बताया जाता है, यह दोनों इवक बाइक पर सवार होकर सैचनिक कारेहेतू जा रहे थें, इसे बिच विप्रिदिशा से आ रही डंपर ने टक्कर मार दी, जिससे एक की मौत घटना अस्तल पर और एक की मौत अस्पताल में हो गई रफिगंज पुलिस ने डंपर को जटकर थांग ले आई और जाच में जुटी है, वहीं आकरिश्टो ने सलक जामकर मौअबजे की मांग कर रहे हैं, और अंगावा से मन्टु ठाकुर की रिपोर्ट अब उसको ले करके डाला खोल करके लोट करने की तयारी में थे उठाये ही, तब तक उधर विप्री बिशा से वहवाहा करके धकावाद दे, आगे से उसी में हम लोगी निचे पर गए कितने साथी घायल हो गए उसमें, अभी क्या इस्तिती है, जो आदमी के फर है, पटना, एक आदमी मोग्रा में है, जो आदमी सदर हो हस्पीचल में हम लोग सुबह सुबह उठे, बाता चला कि वह पीक अप पल्टी मार ले हैं भरूग मोड़ पर, तो पिर हम रागाव के अरगा ले गया, तो इस करम में निखाल रहा था तो उथर से डंफर आया ऑग्टा ने मार चला टो पर ले हैं देन था, अगषे मर गया था, और ट्रेक्टर वाल भी, दो आदमी मर गया और जो चार गों पलीश कर लें लोग्र है, जो पंटना, रेफर हैं दो हर अरगाबा तो आलम हो आपको? लार बीन कमार यह उलम हो आयrån